गृहलक्ष्मी की प्रतिष्ठा, डे सिक्स। यह कदापि नहीं है कि साथी में दोष दुर्गुण हो, उनकी उपेक्षा की जाए और उन बुराइयों को अबाध रीति से बढ़ने दिया जाए। ऐसा करना तो एक भारी अनर्थ होगा। जो पथ अधिक बुद्धिमान, विचारशील एवं अनुभवी है, उसे अपने साथी को सुसंस्कृत, समुन्नत, सद्गुणी बनाने के लिए भरसक प्रयत्न करना चाहिए। साथ ही अपने आप को भी ऐसा मधुर भाषी, उदार, सहनशील एवं निर्दोष बनाने के लिए प्रयत्नशील रहना चाहिए कि साथी पर अपना समुचित प्रभाव पड़ सके। जो स्वयं अनेक बुराइयों में फंसा हुआ है, वह अपने साथी को सुधारने में सफल कैसे हो सकता है? सती सीता परम साध्वी उच्च कोटि की पतिव्रता थी, पर उनके पतिव्रता होने का एक कारण यह भी था कि एक पत्नी व्रतधारी अनेक सद्गुणों से संपन्न राम की धर्म पत्नी थी। रावण रावण स्वयं दुराचारी था। उसकी स्त्री मंदोदरी सर्वगुण संपन्न एवं परम बुद्धिमान होते हुए भी पतिव्रता न रह सकी। रावण के मरते ही उसने विभीषण से पुनर्विवाह कर लिया। जीवन की सफलता, शांति, सुव्यवस्था इस बात पर निर्भर है कि हमारा दाम्पत्य जीवन सुखी और संतुष्ट हो। इसके लिए आरंभ में ही बहुत सावधानी बरती जानी चाहिए और गुण, कर्म की समानता के आधार पर लड़के लड़कियों के जोड़े चुने जाने चाहिए। अच्छा चुनाव होने पर भी पूर्ण समता तो नहीं हो तो हो नहीं सकती। इसलिए हर एक स्त्री पुरुष के लिए इस नीति को अपनाना आवश्यक है कि अपनी बुराइयों को कम करे, साथी के साथ मधुरता, उदारता और सहनशीलता का आत्मीयता में व्यवहार करे। साथ ही उसकी बुराइयों को कम करने के लिए धैर्य, दृढ़ता और चतुरता के साथ प्रयत्नशील रहें। इस मार्ग पर चलने से असंतुष्ट दाम्पत्य जीवन में संतोष की मात्रा बढ़ेगी और संतुष्ट दंपति स्वर्गीय जीवन का आनंद उपलब्ध करेंगे। वैवाहिक जीवन में ब्रह्मचर्य का पालन। अविवाहित रहकर ब्रह्मचर्य का पालन करने के समान विवाहित होते हुए भी ब्रह्मचर्य का पालन करना संभव ही नहीं, वरन बहुत हद तक सुगम भी है। जो लोग विवाहित हैं, उन्हें समझना चाहिए कि पत्नी गृहस्थ धर्म का मूल है। उसे कामोपभोग की सामग्री या ब्रह्मचर्य का विघ्न समझना भूल है।
साधारणतया पत्नी से दूर रहने से नारी जाति के प्रति वासनामय विचारों की सृष्टि होती है। दूरी में सदैव एक आकर्षण रहता है, जो समीपता में नष्ट हो जाती है। जिन्हें दाम्पत्य जीवन अप्राप्य है, उन्हें वह अप्राप्य वस्तु बड़ी आकर्षक और सरस दिखती है, तथा उसकी प्राप्ति के लिए उनके मन क्षेत्र में बड़ी घुड़दौड़ मचती रहती है। किंतु जो पति पत्नी साथ साथ रहते हैं, वे यदि चाहे तो स्वाभाविक और सरल जीवन व्यतीत करते हुए उन विकारमय विचारों से सहज ही बच सकते हैं। जब तक परीक्षा की कसौटी न हो, तब तक यह नहीं जाना जा सकता है कि किसकी साधना किस हद तक परिपक्व हो चुकी है। जो लोग अविवाहित रहकर ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, उनकी निष्ठा किस हद तक परिपक्व हो चुकी है, इसका ठीक प्रकार पता नहीं चलता। वे प्रलोभन के समय फिसल सकते हैं, परंतु जो प्रलोभन से नित्य संघर्ष करते हैं, उन्हें पता रहता है कि वे कितने संयमशील हो चुके हैं। साधन सामने रहते हुए भी जो त्याग कर सकता है, उसी का त्याग परीक्षित है। अभाव को त्याग मानकर संतोष कर लेना एक कच्चा आधार ही रहता है। पति पत्नी यदि वासना पर विजय प्राप्त करते हैं, करते हुए संयमशील जीवन बिताएँ तो वासना के स्थान पर एक अत्यंत शक्तिशाली आध्यात्मिक तत्व का आविर्भाव होता है, जिसे पतिव्रत कहते हैं। यह तत्व दाम्पत्य जीवन की पूर्णता, पारिवारिक सुव्यवस्था, उत्तम संतति एवं आत्मशांति के लिए बहुत ही उपयोगी एवं आवश्यक है। यह तत्व मानव जीवन की एक अपूर्णता का, अपूर्णता को पूरा कर देता है। द्वैत को मिटाए बिना अद्वैत की प्राप्ति नहीं हो सकती। स्त्री से दूर रहने वाला, उससे घृणा करने वाला व्यक्ति उसे अपने से भिन्न एवं विपरीत मानता है। ऐसी दशा में द्वैत बुद्धि मज़बूत होती जाती है और उसे अद्वैत ब्रह्म की प्राप्ति से भारी बाधा दिखाई देती है। अद्वैत की प्राप्ति के लिए अपनी पत्नी को अभिन्न मानने की आवश्यकता है। जैसे अपने ही सौंदर्य पर कोई मोहित नहीं होता, जैसे अपने आप से स्वयं ही वासना पूर्ति करने के भाव नहीं आते, वैसे ही यदि पत्नी को अभिन्न मान लिया जाए तो वह बाधा सहज ही दूर हो जाती है, जिसके भय से ब्रह्मचारी लोग दूर दूर भागते फिरते हैं। अपनी अर्धांगिनी को आत्मस्वरूप समझना अद्वैत तत्व की प्रारंभिक साधना है। इसमें परीक्षित हो जाने पर आत्म भावना का विश्वव्यापी विस्तार करना सुगम होता है।
शुद्ध प्रेम को परमात्मा का प्रत्यक्ष रूप कहा है। यह प्रेम नर नारी के पवित्र मिलन से सुगमता पूर्वक और अधिक मात्रा में उत्पन्न होता है। माता माता का पुत्र में, बहन का भाई में, पति का पत्नी में जितने विशुद्ध प्रेम का उद्वेग होता है, उतना पुरुष पुरुष में या स्त्री स्त्री में नहीं होता। प्रकृति में, प्रकृति ने उभय लिंग की, लिंग के प्राणियों के सम्मिलन में एक सहज प्रेम धारा छिपा रखी है। यदि उसे स्वार्थपरता या वासना से दूषित न किया जाए तो प्रकृति प्रदत्त एक स्वर्गीय निर्झरणी के अमृत जल का रसास्वादन हर आत्मा कर सकती है। यह समझना भारी अज्ञान है कि काम सेवन से ही दाम्पत्य प्रेम बढ़ता है। सच बात तो यह है कि संयमी आत्मा ही प्रेम को उत्पन्न कर सकती है और उसके रसास्वादन का आनंद ले सकती है। काम को मनसिज कहा है। यह विकार मन मन में उत्पन्न होता है और यहीं से संहार लीला प्रारंभ करता है। मन में यदि काम चिंतन करते रहा जाए और शरीर से ब्रह्मचर्य रखा जाए तो उसका कोई विशेष लाभ न होगा, क्योंकि मन में उत्पन्न होने वाली वासना से मानसिक व्यभिचार होता रहेगा और आत्मिक बल संचय न हो सकेगा। उसके विपरीत यदि कोई व्यक्ति साधारण गृहस्थ धर्म का पालन करता है और मन से निर्विकार रहता है तो उसका थोड़ा सा शारीरिक स्खलन उतना हानिकारक नहीं होता जितना कि अविवाहित का मानसिक उद्वेग। यो शारीरिक और मानसिक दोनों ही प्रकार का संयम रखा जाए तो सर्वोत्तम है। अर्धांगिनी और धर्मपत्नी ये दोनों ही शब्द आत्मिक पूर्णता और धर्म प्रतिपालन के अर्थबोधक हैं। पत्नी इन इन दोनों कार्यों में सहायक होती है, इसलिए उसे अभिन्न अंग एवं जीवन सहचरी माना है। कामिनी, रमणी, रूपसी आदि की विकारग्रस्त दृष्टि स्त्री के प्रति रखना नारी जाति के प्रति अपराध एवं अपमान व्यक्त करना है। स्वाभाविक एवं सरल दृष्टिकोण अपनाकर नारी को एक सच्चा साथी, मित्र एवं आत्मभाग माना जाए तो उससे जिस प्रकार मानसिक जीवन में सुविधा मिलती है, वैसे ही आत्मकल्याण के मार्ग में भी भारी सहयोग मिल सकता है। स्त्री ब्रह्मचर्य की बाधा नहीं, वह असंयम के विकारों को अनियंत्रित नहीं होने देती और मनुष्य को सुसंयत जीवन व्यतीत करने में सहायता प्रदान करती है। बहुत से व्यक्ति अपने को स्त्री से बड़ा समझकर अथवा लापरवाही से अपनी पत्नियों के साथ शिष्टता का व्यवहार करना आवश्यक समझते हैं, पर एक बड़ी भूल है। जो लोग अपने दाम्पत्य जीवन को सफल बनाने के इच्छुक हो, उनको सदैव अपनी पत्नी के प्रति सम्मान युक्त व्यवहार और वार्तालाप करना चाहिए। जो पुरुष उससे कठोर व्यवहार करते हैं, अपनी आश्रित समझकर तिरस्कार करते हैं, उनकी बेइज्जती करते रहते हैं, वे अश्लील हैं। गुप्त मन में उनकी स्त्रियाँ उन्हें दुष्ट राक्षस तुल्य समझती है। ऐसा प्रसंग ही मत आने दीजिए कि नारी को मारने पीटने का अवसर आए। उसे अपने आचार, व्यवहार, प्रेम भरे संबोधन से पूर्ण संतुष्ट रखिए। पत्नी की भावनाओं की रक्षा, उसके गुणों का आदर, उसके शील, लज्जा, व्यवहार की प्रशंसा मधुर संबंधों का मूल रहस्य है। पत्नी आपकी जीवन सहचरी है। अपने सद्व्यवहार से उसे तृप्त रखिए। पत्नी पति की प्राण है, पुरुष की अर्धांगिनी है। पत्नी से बढ़कर कोई दूसरा मित्र नहीं। पत्नी तीनों फलों, धर्म, अर्थ, काम को प्रदान करने वाली है और पत्नी संसार सागर को पार करने से सबसे बड़ी सहायिका है और पत्नी संसार सागर को पार करने में सबसे बड़ी सहायिका है। फिर किस मुँह से आप उसका तिरस्कार करते हैं?